तो हलो फ्रेंड्स अगेन एवाम वेलकम इन क्रियेटिव कॉमरेड और यह हमारा इस ज़्यादा क्यों ने मिल पा रहे हैं जो काफी साथ की जो भी एक्जाम है जो भी उप्यासी कंड़क्ट करवाता है तो इतने ही क्योशन मिल रहे हैं ठीक है ना अब ज्यादा सच करने पर टाइम वेस्ट हो रहा है तो अगर आप बोलोगे तब ही कोई दूसरा वीडियो इसका एक कंप्यूटर सब्जेक्ट पर रिलेटेड आएगा नहीं तो यह दो वीडियो में हम खतम करेंगे ठीकिन आपने कंप्यूटर से रिलेटेड प्रैक्टिस इन वीडियो से हमें यह आइडिया हो जाएगा कि यूप्यसी किस लेवल तक पूँछ रहा है ठीकिना कहा सब्जेक्ट से रिलेटेड दो वीडियो हो जाएगा ठीकिना इसके बाद मैं पॉलिटी का इंडियन पॉलिटी का टू दपॉइंट रिवीजन महराथन वीडियो लेके आऊँगा और उस वीडियो में वही क्यूशन डिस्कस करूँगा जो प्रीवियस येर क्यूशन जो मतलब वही कॉंसेप्ट डिस्कस करूँगा जो कॉंसेप्ट पूछेगा क्यूशन से रिलेट करेंगे ठीकिना और मेभी वह वीडियो शिक्स आवर के आसपास होगा तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा और आप में भी आपको पसंद आएगा ठीकिना चली स्टार्ट करते रही वाला सेक्शन ठीकिना फ्रेंट्स तो वही रिकॉर्डिंग की प्राब्लम हो गई थी फिर से ठीक हुआ है चली स्टार्ट करते हैं पहला क्यूशन है एक्स्ट्रा ब्राउजर विंडो आफ कमर्शियल डैट ओपन ऑटमेटिकली अन ब्राउजिंग वेपेज इस कार् जब भी आप कोई चीज ब्राउज करें ठीकिना तो कभी कभी क्या होता है एक एक एक्स्टर विंडो आटोमेटिकली खुल जाता है तो उस विंडो उस विंडो को क्या करते है ठीक राउप्शन देखते हैं स्पैम वाइरस पिसिंग एन पाप अप तो देखे पीसिंग तो तिस निंक एक ऐसी process है जिसमें क्या करते हैं दूसरे का information दूसरे का credential access करने की कोशищ करते है ठीक भиляacak्ष फ्रॉर टाइप का है वायरस तो डिफरेंट ही है ठीकिना वायरस तो आउट आफ से निर्यू है तो यह दो आप्शन हम एलिमिनेट कर देते हैं अब हमारे पास दो आप्शन बचा स्पैम एंड पॉपप तो अगर हमें स्पैम और पॉपप की करेक्ट डिफिनेशन पता है त हम यह कुशन क्रेक्ट कर देंगे ठीकिना तो देखिए इस पैम क्या होता है इस पैम को बोलते है कि कोई कोई अनौपचारिक मैसेज मतलब इरलेवेंट जो भी आप सार्च कर रहे है उससे ना जूरा हुआ उससे इरलेवेंट मैसेज अगर आप सेंट करते हो थूद इंट अब से रिलेटेड यो मालवयर से रिलेटेड है इन सब चीजों के typ करते है इस पैम मतलब कोई चीज इनट्रो इस किसी को संडे कर रहे है ठीक ना अगर परटिक्वा कोई भी यूजर वो चीजे सच नहीं करने विंडव आ जा रहे है ठीकिना तो कहीं जंडे तो रहे तो वो inappropriate window आ रहे हैं ठीकिना तो उसे क्या बोलते है इस पैम बोलते है और pop-up क्या pop-up किसे बोलते है pop-up कभी देख लेजिए एक प्रकार का advertisement है that appears suddenly and exists for limited time तो देखे जो pop-up होता है जैसे मालीजी आप कुछ चीज ब्राउज कर रहे है किसी window में ठीकिना तो क्या होता है तभी अचाना कि हमारे pop-up शो करने लगता है छोटा से message शो करेगा ठीकिना यह pop-up शो करेगा और लेकिन वो message क्या होता है कुछ time के बाद automatically वहाँ से हट जाता है अगर आप वहाँ पे ध्यान नहीं दोगे click नहीं करोगे तो message क्या होता है automatically गाइब हो जाता है तो क्या होता है pop-up होता है और spam में क्या होता है अगर आप को चीज सर्च कर रहे हो तो एक पर्टिक्लर एक एक्स्ट्र एडवर्टाइजिंग यह phishing window खुल जाती है ठीक है ना जिसमें आपको application इंस्टॉल करने के लिए बोलता है यह सब चीजे वो क्य में क्या होता है अगर एक new window खुल गया तो new window वो तब तक खुला रहेगा जब तक आप उसे cancel नहीं करोगे ठीक नहीं जब तक आप उसे exit नहीं करोगे यहीं अंतर होता है pop-up spam में तो friends इसका जो right answer हो जाएगा वो क्यों हो जाएगा spam ठीक है ना चलिए अगले question पे चलते है consider the following storage device arrange these in extending order of storage capacity and select the correct option ठीक ना यह जो storage device दी है hard disk cd-rom and dvd-rom इसको storage capacity के base पे इसको correct order पे extending order मतलब पहले छोटा फिर बड़ा फिर उससे बड़ा बढ़ते क्रम में हमको इसको arrange करना है ठीक है ना तो देखिए सब किसके बेस पर इस टूरेज हमेसा कम होगी उसकी डीवीडी रोम की होगी capacity आपके hard disk से कम होती है, तो सबसे ज्यादा storage capacity आपके hard disk की होती है, फिर dvd की ज्यादा होगी as compared to cd, ठीक है, तो इसका correct जो हो जाएगा, जो series हो जाएगी क्या हो जाएगी a c b, ठीक है न, देखते हैं किसमें a c b, तो option 4 is right answer, लिए अगले question पर चलते हैं, in computer related activity, what is the full form of worm, w o r m का full form क्या है, ठीक न, तो ये word क्या है, computer से related, इसका क्या मतलब होता है, राइट, w means right, लिख देटा हूं है, mouse के use कर राइट, थोड़ा problem हो सकती है, ठीक न, w means हो जाएगा, right, right, o come, o come means क्या है, याँ पर, once, right, once, right, once, read memory, ठीक न, r means read, और m मतलब memory, right, right, once, read memory, right, once, read memory, read many नहीं, friends, right, once, read memory होगा, तो ध्यान दीजिएगा, जब भी आप, exam में इसको solve कर रहे होगा, ठीक है न, to write once, read memory, this is the right answer, चली अगले question पर चलते हैं, जो हमारा ये question है, given below are two statement, दो statement दी हुई है, ठीक है, in the light of the above statement, choose the correct answer from the option given below, ठीक है न, दोनों statement को आपको पढ़ना है, और जो भी statement उसमें सही है, या गलत है, आपको बताना है, तो पहला जो statement क्या है, word wide web is not an example of client server technology, और दूसरा हमारा क्या है, statement, FTP is a service available on the internet, तो देखिए, आपको confusion हो सकता है, मैं भी आपको statement एक में confusion हो सकता है, लेकिन statement to के बारे मं मैं आशा करता हूँ कि इसके बारे में तो पता ही होगा, ठीक हो एफटीपी क्या होता है, file transfer protocol अभी file transfer कहा हो दा और कैसे हो देखिए जैसे माल लिजी किसी place पे एक file रखी हुई है ठीक न अब मैं अब बहुत सारे user इसको access करना चाहते हैं बहुत सारे माल लिजे एक user आपका पाकिस्तान में एक user आपका Canada में है एक user आपका रशिया में है ठीक है न ये सभी user इस file को access करना चाहते है तो इस FTP file transfer protocol के थू file transfer protocol service के थू वो क्या कर सकते हैं वो login करेंगे और ये file वो आसानी से download कर सकते हैं any user and anywhere can download this file by help of internet ठीक है न तो ये सही है FTP is service available on the internet ये option correct है अब दूसरा देखते है वर्ड वाइड वेब इस नौट एड इंग्जामपल अफ client server technology देखते है client server technology क्या client server technology means आपका एक server है ठीक है आपका एक server है अब बहुत सारे people बहुत सारे people इस server में माली जो कोई information है इस server में मालीजिए result is related कोई information है इसमें result upload किया गया है ठीक है ना किसी भी board का है result upload किया गया है अब बहुत सारे लोग इस पे access करना चाहते हैं ठीक है तो यहां पर चोटा चोटा हब बन जाता है जैसे मालीजिए एक user ने access किया इस page पर ठीक है ना तो एक cookies type को cash memory store हो जाता है ठीक है इससे क्या होता है बहुत सारे जो client है एक mini server बन जाता है ठीक है यहां पर तो बहुत सारे client आसानी से एक ही time में इस server को access करके information ले सकते है ठीक है ना यह होता है क्या client server technology तो यह जो लेकिन client server जो technology है उस पर आप कैसे उसका use कैसे करोगे जब आप www का use करोगे तभी आप इस server से information निकालते है ठीक है ना क्य इसी domain name के form में इससे हो ठीक है ठीक ना तो यह जो option है word by word by web is not an example of client server technology ऐसा नहीं है जो client server technology का example है वो www means worldwide web client server का example है ठीक है ठीक है ना तो यह ध्यान रखिए इसके लागा client server technology के कुछ और example है जैसे आपका जैसे आप email करते हो इमेल के अप कया कैसे करते हो इमेल प्रीट कुलर सरवर रहे ठीक है अन उस पैटिकॉलर सरवर में अपने अलग एक ID बना लिए है अपनी पहचान बना लिए अब उस पहचान से आप किया कर रहे है इस server में सभी information बहुत सारी publication अब आप उस अपने email से अपने ID से इस server में घुसेंगे और जो भी information आपके लिए classified है आप उनको access कर सकते हो ठीक ना तो यह भी किसका example है client server technology इसके लाव नेटवर्क प्रिंटिंग भी आपके आपको client server technology का option है इसके लाव वाइड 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 भी आपको client server technology का example है चलिए तो यह question हो गया है अगले question पर चलते है question number यह है consider the following technologies arrange the above technology of the different computer generation in the order they have been used start from the technology that was used in first generation तो यह friends कासी simple question है आप लोग इससे familiar होगी तो देखिए सबसे पहले क्या आया था vacuum tube आया था उसके बाद transistor हो जाएगा उसके बाद microprocessor हो जाएगा फिल लास्ट में क्या आया है artificial intelligence ठीके ना तो इसका जो right answer हो जाएगा क्या होगा जिसका जिसकी शुरुआत B से हो रही तो यह हो जाएगा right answer और D पर खतम हो रहा है चलिए अगले question पर चलते है अगेन दिस वेरी Any कैसे यहां को चीए अफ के खांशन देखिए आपको एंशर पता हों थे हो यहीए कर रहा यहीं तो यहां पर यहां प्रक्राइब इंटिफाइब करने में आपको प्रॉबलम हो देखिए यहां प्याप से आप यह सोच यह कॉमन सेंस लगाई एक देखिए क्या होता है क्वी kbmbgb ठीक ना kbmbgb और टीनों क्या है किलो बाइट बाला वच्छे का तो यह तो आप आसानी से कॉमन सेंस लगा के भी कर सकते हैं ठीके ना चलिए काफी सिंपल क्यूशन था हमारा अगला क्यूशन है एक कंप्यूटर प्रोग्राम यह अपनी प्रतलिपया अंतर स्थापित करने से फैलता है देखे आपके कंप्यूटर ने वायरस का फैलता है जैसे माली जी आपने कोई एक्स्ट्रा चीज इंसर्ट की ठीके न जैसे कोई आपने पिन डाईव लगाई जी कोई ऐसा सोफ्ट्वेर ऐसा प्रोग्राम न जो जैसे आपने प्रोग्राइव यहां पे लगाया तो वो वह सोफ्ट्वेर वह प्रोग्राम आपके सिस्टम में डाउन्लूड है तो यही है कि एक कंप्यूटर प्रोग्राम आपके ड्राइब में वो कॉपी इंसर्ट होगा, फिर आपने जैसा ही दूसरा फोल्डर खोला, तो वहाँ भी उसकी एक कॉपी, अल्रेडी कॉपी हो जाती है, अब वो एक प्रोग्राम कॉपी होती है, जो हर एक फोल्डर को कंट्रोल करना, एफिक्ट करना, इफिक्ट करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है न, यह काफी इंपोर्टन हो जाता है फ्रिंट्स, इसका राइट एंसर है, ऑप्शन टू, चलिए अगले क्यूशन पर चलते हैं, इन ऑडियो एंड वीडियो कंप्रेशन दे टर्म आरजीबी म करते हैं, तो इसमें एक टर्म आता है, आरजीबी, आरजीबी का क्या मीनिंग है, तो आरजीबी का मीनिंग है, रेड ग्रीन, रेड ग्रीन ब्लू है, तो क्या होना चाहिए, आरजीबी मिन्स रेड ग्रीन ब्लू, यह रेड ग्रीन ब्लू, यह रेड ग्रीन ब्लू, तो आ आप इसको इंटेरेट पर सेफिकरके देख सकते हैं, मेरे साब से तो जो कलर है यही होना चाहिए रड़ गeki्रीन प्री होना चाहिए ठीकि अ रेड़ ग्रीन ब्लू होना चाहिए के लिए सेफिकर लेते हैं, और जीब येट इसाच और आरश्चा और video compression RGB the stand for in video ज्यादा लग रहा है तो मैं इसको स्किप कर दूँगा आप देख लीजिएगा ठीक है अच्छी वो चीज नहीं आ पा रहा है ठीक है क्योंकि इस सही लिखा सही इंफोर्मेशन नहीं प्रॉइड की गई है तो इस देखें या तो वो रेड ग्रीन ब्लू होगा या रेड ग् किन ब्लैक कभी नहीं होगा जो इसका राइट ऑप्शन होगा मेरे हिसाब से ऑप्शन टू हो तो आप थोड़ा कॉमन सेंस लगा कि इसको सॉल्व कर सकते है ठीक है तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा रेड ग्रीन ब्लू हो चलते हैं यहां पर देखिए मेरे वो क जाता है ठीकिन आगे बढ़ते हैं विचरुको फॉल्विंग इसें मैं कौन सा है जो ब्रॉजर नहीं है अब आप इसमें कंफूज हो सकते हैं क्योंकि देखें इंटरनेट एक्स्प्लोर कंप्रेटली ब्लॉजर गूगल क्रोम भी गूजर ब्लिक यहां आपको मोजीला फ आप याहू के बारे में सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा याहू क्या है एक इंटरनेट पोर्टल है याद रखिएगा याहू एक इंटरनेट पोर्टल है याहू का एक पर्टिकुलर ब्राउजर तो है ठीकिन लेकिन उस पोर्टल के अंदर है ठीकिन याहू क्या है याहू इंटरनेट पोर्टल विच्छ इंकार्पॉरेटेड इसर्च इंजन जैसे याप याहू सच करें गए एक इंटरनेट पोर्टल खुलेगा ठीक है लाविस पर उसके अंदर एक ब्राउजर इंकार्पॉरेटेड याहू ब्राउजर तो देखिए तो इस तरह क्योशन आते हैं तो ध्यान रखेगा, चलिए, अगले केशन पर चलते हैं, निमनिकित में कौन सा कथन सही है, सौफ्ट्वेर को RAM से, RAM से, कोई सौफ्ट्वेर है, उसको RAM से से कंडरी स्टोरेंग में रखा जाता है, और फिर CPU द्वारा की आनुवित होता है, तो यह तो गलत कथन है, ठीकिना, सर्च इंजन, सर्च इंजन, ऐसी सॉप्ट्वेर प्रडाली है, जो भी सुब्यापी, वेव डबलु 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 पर सूचना तलास करने के लिए अभिकल्पित किया गया, यह सही है, ठीकिना, अच्छिए, इसका option mention करना मैं भूल गया हूँ, ठीकिना, चलिए, तो व नहीं क्रब में लगाना, सही order में मैंने स्क्राइण है, ठीकिना, देखिए, क्या होता है, फ्रेंट्स, जो आपका URL होता है, ठीकिना, जो आपका URL होता है, वो बेसिक, जो उसका basic order है, जो इसका standard order order का है, पहला क्या होता है, scheme, इसकी तीन standing order reference, उसके standing order में तीन चीज़े है scheme, ठीकिना, उसके बाद क्या आता है अपका, slash, post आता है, याद रखिएगा, उसके बाद आता है आपका, path आता है, पाथ के साथ ही query string, ऐसे रहता है, उसमें ऐसे column करके query string, query and string, यही चीज़ रहता, ठीकिना, दो scheme होता है, आपका, post हो गया, और path हो गया, path के बाद query and string, ठी कि इस्कीम में क्या होता है इस्कीम में होता है आपका प्रोटोकल आएगा एच्टी टीपी और एच्टी टीपी एस यह किसमें आता है आपका यह स्कीम में आता है ठीक है न तो तीन चीजाद रखेंगा इस्कीम होस्ट एंड पाथ यही राइट और है ठीकिन इस्कीम में क्य ऐसा है कि software लिखा है पहले फिर software के बाद फिर http फाइल लिखा है उसके बाद html.file का नाम देदी है तो यह क्या हो जाता है आपका path हो जाता है string मतलब string वह फाइल का name identify करेगी फाइल की पहचान करेगी तो string हो दिया ठीक है तो देखिए पहले क्या रहा है http और http उसके बाद क्या रहा है आपका domain name आ ठीक है आपका host का domain name आ रहा है उसके बाद क्या रहा है path आ रहा है तो चलिए देखते हैं पहले protocol पहले protocol फिर पाथ नहीं यह गलत हो जाएगा पहले protocol फिर host का domain name फिर पात हाई जागा फिर फाइल थे क्या हो जाएगा हमारा right option हो जाएगा चले अगले question पर चलते हैं अधिये जो हमारा अगला question पर बोला जा रहा है कि नियम लिखित में कौन सा application software हें कौन सा application software मतलग एपर जया कि चल्ब सॉफ्ड़ों पूछ रहा कौन सा प्लिकेशन केा इंडाइट ऑप्रेटिंग। सिस्टम थो हैं कि अपर्चएट ही आप्रेचशन स्बसक्रीकस्वर्थ एक कि सॉफ्ट्वेर एक अप्लिकेशन दिया ओश्यूंस और आपकेक Creativity遊戲 का यौनस और चलते हैं, what type of device is joystick, actually friends, ये जो इस वीडियो में जो क्युशन मैंने मिनसंड किये है, पहले वीडियो में जो क्यूशन मैंने किये थे, वो latest थे, हो 20 का था, फिर 19 का था, फिर 18 का था, फिर 17 का था, फिर 14 का था, ठीकिना, 14 तक paper एवलेबल है, यूपस्सी की website पर, अब लेकिन यह जो है, यह जो question है, वो उसके बाद से, वो उसके बाद के question, जो मैंने unauthorized website से उठाया है, क्या होता है, काफी website जो पुराने paper, previous paper अपने site बे डाल के रखती है, ठीकिन, उस particular exam का, तो वहां से मैंने paper उठाया है, और वो इसलिए यह paper थोड़ा आपको simple लग रहा होगा, current के अच्छा, क्योंकि देखे, पहले क्या था, computer से related simple question ही पूछी जाते था, memory, लेकिन अब क्या हो रहा है, memory पूछते पूछते आपका operating system पूछते पूछते बहुत टाइम होगा, अब वो क्या evolve कर रहा है, UPSC भी evolve कर रहा है, इसलिए जो current question है, थोड़ा difficult पे, धिर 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 इसमें दिये गए option में कौन सा एक instructional software है, इसके बारे में आपको instructional software के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीकिन, sorry, instructional software के बारे में जानकारी, तो यहाँ पर आप idea लगाए, instructional software लिखा है, मतलग instruction के बारे में कोई बात हो रही है, ठीकिन, instruction के बारे में बात हो रही है, तो पाच्च टाइब के इंस्ट्रक्शनल सॉफ्ट्वेर होते इंसhan JIaj rag next करेंग पहला होता आपका ड्रील विéral ऑन्ड ग्रीड आपको समझाओंगहा भी ठोड़ा निखिए प्रिल एंट्रेक्टर वेर पहला इंस्ट्रक्शनल्ट उफ्टु सॉफ्ट वेर हो गया दूसरा हमारा इंस्ट्रक्शनल सॉफ्ट वेर क्या होता है वो भी हमारे इंस्ट्रक्शनल सॉफ्ट वेर तीसरे इसके बाद आता है फोर्थ नंबर वो क्या है डाबलम सॉल्विंग सॉफ्ट्वेर अब इंस्ट्रक्शनल सॉफ्ट्वेर क्यों है क्यों कि यह सब क्या होते हैं अब इंस्ट्रक्शनल सॉफ्ट्वेर क्यों है क्योंकि यह हमारे instruction पर काम देखिए इनके लिए जो इनके लिए instruction हम नहीं देंगे इनके लिए instruction होता है वो प्रोग्राम रूप में instruction मौझूद होता है जैसे आप discovery website पर discovery website पर कोई भी चीज क्लियर करें कोई भी चीज आप सर्च करते हो ठीकिना तो वहां पर already उस content से जो बाँ तो यह instruction पर काम इसके लिए पिंगे अधिक ऑल्यूडी instruction बना की रखा गया तो इसलिए इस software को इंस्ट्रक्शन सॉफ्ट्वेर कहा जाता इसके लगई जैसे जो टूट्वेर ऑट्रूरील साफ्ट्वेर है वह भी इंस्ट्रक्शनल शॉफ्ट्वेर हैं यह सब इसक तो यह नहीं होगा प्रिंटेड मटेरियल और बुक नो रेडियो टॉप नो एडू सेट एडू सेट क्या है एक एडू सेट वह आपको एडू से रिलेटेड लग रहा है ठीकिना तो हमने बात किये है टूटोर्यल जो सॉफ्ट्वेर होगा वह किसमें आएगा आपका आप का वीडियो देख सकते हैं यूटूब पर बहुत सारी वीडियो अवलेवल है कि आप कैसे चेंज करते हो ठीकिना मैंने आप इनहीं किया है आप करना चाहते है तो कर सकते हैं चलिए कर दीजिएगा क्योंकि आ सकता है इसफाइपर क्यूशन कंप्यूटर में डीवीड रोम होता है वो क्या होता है एक optical storage मीडिया जिसे कई बार लिखा जा सकता है एक देखे आपका DVD रोम हो गया आप्टिकल तो है इतना तो आपको पता जो आपका DVD रोम होता है वो या उसके बाद ना आप उसको ओवर राइट कर सकते हो ना आप उसको इरेज कर सकते हो ठीके ना तो डीवीडी रोम को क्या हो सकता है एक बार राइट हो गया तो ना उसको ओवर राइट कर सकते हो तो एक आप्टिकल स्टोरेज मेडिया जिससे कई बार लिखा दा सकता है यह गलत हो जाएगा एक ऑप्टिकल स्टोरिग मेडिया इसे केवल एक बार रिखादा सकता है इसका राइट आंसर होगा चलिए अगले क्यूशन पर चलते हैं अगला क्यूशन हमारा है विट रिगार्ट टुदे कंप्यूटर मेमोरी विच और फॉल्विंग स्टेटमेंट इस ट्रू सही स्टेटमेंट आपको पता करना है ठीक है हिंदी वाले जो भी हिंदी प्रिफर करते हैं तो यह वाला स्ट्रेशन देख सकते हैं ठीक है इंगलिष में एक्स्प्रेंट किये दे रहा हूं कैसे इस बोलेटाइल मेमोरी आप कैसे पहचानेंगे कभी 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 क्या होता है वर ओन एप नवाले टाइल में तो देखिए, जब तक आप काम कर रहे हैं, तब तक है, जैसे ही आप का system switch off हुआ, वो सारी information erase हो दाती है, जै क्या होती है, आपकी volatile memory, ठीक है, temporary memory, इसके बाद non-volatile जो pre-recorded होती है, जो erase नहीं होती है, ठीक है, जो हमेशा मौझूद रहती है, computer system है, ठीक है, तो वो क्या होती तो देखिए अब कैसे समझोगे कि जो एरेज होता है वही बोलेटाइल है जैसे मालेटाइल मालों आप बहुत बात करते हो तो आपने कुछ बोला आपने कुछ बोला जैसे मैंने अभी बोला कि मैं कहां जा रहा हूँ कुछ दिर बाद ये वर्ड गायव हो जाएगा ठीक ना इस तरीके से आप ध्यान रख सकते हैं कि गाय वह जा रहा मतलब इरेज हो जा रहा लुग, इस तरीके से अद एख एख ित्रिक है आप अपना खुट-कच्रिक बना सकते हो तो इस तरीके तरीके सा आप ओलेटायल मेमोरी याद रख सकते हो। तो cache memory is volatile memory आपको पता यह right है, magnetic memory is a volatile memory, flash memory, flash memory भी आपका volatile memory है, ram is also volatile memory, जो हमारा option B बचा है, और सही हमको इसमें true find करना, magnetic memory is a non-volatile memory, flash memory is a volatile memory, ram is a volatile memory, okay, ran तो आपका random access memory, volatile memory है, crash memory is a volatile memory, flash memory is a volatile memory, तो देखे, यहाँ पिर आपको true statement find करना, अब आपको यहाँ पिर सब true, कि मेरे को भी crash memory के बारे में लग रहा है, इसके लावा क्या magnetic memory, magnetic memory, तो यह तो completely गलत है, ठीकिना, यह तो गलत है, flash memory is a volatile memory, यहाँ पे भी आपको छोड़ा doubt हो सकता है, लेकिन हमें यह पता है कि रैंग, जो आप RAM होती है, वो volatile memory है, जो RAM है, वो volatile memory है, यह हमें इसके बारे में confirm, जिसके बारे में confirm है, हम वहीं tick करते हैं, और यहीं इसका right answer friends, और यही तरीका होता है, जब आप PPSC exam में confuse होता है, जो भी आपको correct पता है, आप उसको mark करिए, चलिए, आगे चलते हैं, अच्छा इसमें option भी है, यह option भी है, तो आप चुन सकते हो, ठीकिना, option है तो आप चुन सकते हो, कौन कौन सो हो जाएगा, आपका RAM हो जाएगा, उसके बाद आपका cache हो जाएगा, देखते है, option देखते हैं, जोगार हमको idea हो जाएगा, जिसमें D है वो तो सही है, D के बाद हम और extra क्या लग सकते है, C, C तो नहीं होगा, C हो सकता है, flash memory, D और C, D और A, okay, cache memory and flash memory, volatile memory, तो देखे, cache memory क्या होती, एक fast and expensive and very short memory हो है, यहां मेरे को doubt हो रहा है, cache memory में भी chance है कि non-volatile हो सकती है, ठीकिना, जो flash memory है, वो तो शायद volatile ही होती है, अब थोड़ा इसको बार, इसको देख लीजिएगा, ठीकिना, कि rank के साथ क्या आएगा, flash आएगा, कि cache आएगा, ठीकिना, इसके वारे मेरे confusion हो रहा है, भूल है और मन करें तो comment section में link भी दीजिए गराइट answer, ठीकिना, चलिए आगे बढ़ते है, software जिसी आप initial download कर सकते हैं, कि इसका प्रियोग जारी रखने के लिए आपको इसका भुगदान करना पड़ता है, तो इससे क्या बोलते है, देखिए friends, आप इसको guess करने की कोशिश करीए, इसको आपका trick बताता है, आपको कैसे guess करोगा, देखिए freeware, freeware मतलब जो free में है, freeware मतलब ऐसे software जिन्हों आफ जिन्हों freeway download कर सकते हो, ठीकिना, जैसे यह जो मैं use कर रहा हूँ, software OBS studio, इसको मैं free में use कर रहा हूँ, लेकिन कैस में restriction है, इसका हर, इसकी हर facility में यूज नही software कहलाते है, ऐसे software जिन्हें हमने download किया, तो जिन्हों free trial मिलता है, ठीकिना, और जैसे ही वो 7 दिन का, 10 दिन का free trial end होता है, उसके बाद हमें charge करना पड़ता है, चार्ज पे करना पड़ता है, उसके बाद हम उसको use कर पाएंगे, तो shareware हो जाता है, ठीकिना, जिसका जो right answer हो सब्सक्राइब देख लिए, उसके लिए उसमें license की जरत नहीं पड़ते है, वो without license, वो software release होता है, उसे without license, without license, without license, distribute किया जाता है, मतलब आप उसे कोई भी, कोई भी बेच सकता है, कोई भी download कर सकता है, ठीकिना, इसके लिए कोई copyright नहीं है, public domain software मतलब हर public के लिए वो software available है, लेकिन free में नहीं याद रखे, public domain मतलब release, release without copyright और without license, ठीकिना, no legal copyright और no legal documents, तो इसमें कोई copyright नहीं है, कि इसको हमारे Google नहीं बनाया है, ठीकिना, तो आप इसको नहीं बेच सकते, ठीकिना, आप इसको update नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है, यह public domain software है, public domain software है, ठीकिना, public domain software, ऐसे कुछ software को अगर आप से पूछ लिये जाए, कि कुछ public domain software को आप पहचानिए, क्या है, पहला मारा जो software public domain, धियान से सुनिएगा, friends, जिसे आपका blast हो गया, blast एक public domain software है, ठीकिना, इसके लावा आपका SQLite, SQLite, DB management software है, ठीकिना, यह भी आपका public domain software, इसके बाद, I2P, I2P, I अपका public domain software है, open source software, देखियो, open source software में क्या होता है, open source software में क्या होता है, इसका, इसका जो रिलीज होता है, इसके लिए एक legal copyright के साथ है, इसलिए क्या होता है, यह ओपन source software होता है, ठीकिना, तो, अगर आप इस software को use करना चाहते है, यह software आपको internet मिल रहेगा, असानिसे, ले पड़ेगा आप उस पर्टिक्लर कंपनी से जो इसका मैनुफेक्चरर है जो इसका कॉपि राइटर है आप उससे इसका एक्सेस लेना पड़ेगा तो इसे क्या गोलत है ओपन सॉफट्वेर मतलब यह ओपन तो है लेकिन इसका कॉपि राइट दिया हुआ ठीक ना अप पबल रखिएगा SSD storage is faster than any other hard drive RAM or USB this is faster SSD storage faster because speed of access पूछ रहा है मतलब जैसे आपका कोई HDD का hard drive का computer sorry sorry extremely sorry जैसे माली आपको कोई hard drive का computer है तो hard drive computer में जब आप on करते हैं ठीक है न तो आप उसको उसको थोड़ा operate होने में settle होने में में भी time लगता है एक मिनट का लेकिन जो SDD होता है स्टीडी स्टीडी कंप्यूटर को आप तुरंत विदाउड विदाउड सेकंड जैसे यह आपने on किया एक सेकंड मी नहीं लगता अब लॉग इन होगा और आप उसको तुरंत यूज करना स्टार्ट कर दो ठीकिन तो यह होता है SSD स्टीड इस्ट ड्राइब इसका जो राइट ऑप्शन है राइट एंसर ऑप्शन टू अगले क्यूशन पर चलते हैं लास्ट क्यूशन अफ्रेट्स में लास्ट क्यूशन है इन इंटरनेट टर्मिन लॉजी वह स्वारी इन इंटर इसका जो फुल फॉरम है W मतलब वाट डबलु मतलब यू जू एस मतलब सी सी ओके आई मतलब इज ओके फिर डबलु मतलब वाट डवाई मतलब यू गेट यह क्या है वाट यू सी इज वाट यू गेट एक टाइप का एक टैप का software है ठीक निए अच्छली क्या होता है W Y S I WC is what you get एक प्रकार का software है और इसका इसका क्या इसे खासियत क्या इस टॉफ्ट्वेर की की आपको editing allow करता है जिसे माल जे आप इस software के थुरूँ editing करते है ठीके ना आपने एडिटिंग की उसके बाद वो जैसा प्रीवियस था प्रीवियस जो सौफ्ट्वेर था वो आटोमेटिकली आपके एडिटिंग करने के बाद वो आटोमेटिकली कुछ यूज जो भी उसके प्रोग्राम है उसका यूज करके प्रीवियस कंडिशन में चल लगाता है कंडिशन मतलब नहीं प्रिवियस जो प्रॉपर्टी है प्रिवियस रिक्वाइर्मेंट उसको आल्रेडी वो गेन कर लेता है समझ रहा है क्या नहीं उसको थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो रही होगी जैसे माली यह आप आप आपकी पास यह सॉफ्वेर है ठीकिना आप लेकिन अगर आपने इस वाट यूशी इस वाट यूट इस वाट यूट इस सॉफ्वेर कर यूज करके यह फाइल को एडिट किया है तो एडिट करने के बाद यह फाइल जैसी पहले थी वैसे और डेडी यह फाइल वैसे ही हो जाएगी आपको कुछ इसके प्रॉपर्टी कोटर का क्प्यूटर प्रैक्टिस शेशन का दूसरा वीडियो था ठीकिन अगर आपको कोई चीज आप किसी भी टाइप के इंप्रूव्मेंट चाहते हो या कोई बीचीज आपको पसंद नहीं आ रही हो यह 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 चीज़ यह आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप लाइक कर सकते हैं या पो कोई इससे ज्यादा वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट सेक्शन कर सकते हैं और एक चीज मैं फिर से बताना चाहूं को फ्रेंट से की सभी क्यूशन यूप्यसी के थूई यूप्यसी के एक्जाम से लिए गया है क्योंकि कई लोग पूचते नहीं कर सकता है कि यह कि इस एकजाम से लिए गया है तो इसलिए तो इसलिए आप फरोशार रखी जिसके जिसके एंसर दिये गया है जो आपको काफी अच्छा लगी है, तो ठीक आफरेंस, इस्टेट उन और नेवर गीप खतम करते हैं, धैक्यू